तो मैं आ चुका हूँ वापस Mumbai से। अब जो लोग मेरे को फॉलो कर रहे हैं Instagram पे स्पेशली या यहाँ पे भी कम्युनिटी पोस्ट जिन्होंने देखा होगा, उन्होंने शायद पढ़ा होगा कि मैं Mumbai में था पिछले दो दिन। आज ही जो है दोपहर को या कह लीजिए लेट इवनिंग वापस आया हूँ। स्कोडा इंडिया जो ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरर है, मैं उनकी कोडियक जो गाड़ी है वो शूट करने गया था, पहली बात। दूसरी चीज़, Mumbai के भी जो है मुझे साथ साथ कुछ गणेश चतुर्थी के या Mumbai के जनरली ट्रैवल फोटोग्राफ्स वगैरह चाहिए थे and my tool of choice this time was the Samsung Galaxy S twenty three Ultra. मैं चाहता था कि इस फ़ोन को यूज़ करके देखूं कि जिस तरीके से मैंने pixel 6a को कई बार छोटे छोटे प्रोफेशनल शूट्स के लिए यूज़ किया है, क्या ये एक मेजर प्रोफेशनल शूट जो मैं करने जा रहा था बॉम्बे, वो क्या मैं S23 Ultra से कर पाऊँगा या नहीं। एक प्रोफेशनल कैमरा भी ऑफ कोर्स साथ में मैं कैरी कर रहा था as plan B, as a backup camera, just in case मुझे लगा कि इसकी क्वालिटी जो है अच्छी शायद ना हो for professional use. But I was absolutely blown away. We took a flight early morning, उसके बाद जो है हमने Mumbai में लैंड किया, checked into the beautiful and luxurious ITC Maratha hotel. वहाँ पे एक छोटा सा क्लिप मैंने रिकॉर्ड किया, वो देख लो, वापस आओ, फिर आगे की कहानी बताता हूँ।
तो ये है यहाँ का रूम आईटीसी मौर्या का, जो कि मेरा आज का स्टे होने वाला है Mumbai में। और गाड़ी के शॉट्स, गाड़ी के फ़ोटोज़ जो लेने आया हूँ वो आपको दिखाऊंगा of course. Shooting with the S23 Ultra, इसी से जो है आज सारी तस्वीरें लेने वाला हूँ। It's a challenge that I have given myself to shoot with this phone. मैंने pixel 6a से जो है गाड़ी की शूट करी हुई है प्रोफेशनली, बट मुझे लगा कि S23 Ultra से चेक करते हैं कि किस तरीके से कर पाते हैं। And I am sure this is a capable phone और काफ़ी सारा जो है इसमें सेटिंग्स है। एक्सपर्ट रॉ का भी जो है यहाँ पे ऑप्शन आपको मिल जाता है। And I am hoping that I get to click some great images of whatever car I am shooting. आप देखने वाले हो स्कोडा की गाड़ी है ऑफ कोर्स एंड ब्रिलियंट, मज़ा आने वाला है। मौसम Mumbai का बहुत बेहतरीन है, क्लाउडी है, इनफैक्ट बारिश हो रही थी जब हमने लैंड किया। तो I am hoping that it's going to be a very very great day of shoot आज और कल। फिलहाल फटाफट जो है नहा धो के फ्रेश होके थोड़ा सा जो है रेस्ट कर लेते हैं, उसके बाद लंच वगैरह करके आज भी थोड़ा सा शूट है, गणपति के कई पंडालों में चलेंगे शूट करने के लिए। और कल तो ऑफकोर्स सुबह सुबह जो है हम निकलने वाले हैं to explore the beaches of Mumbai. तो नहाना धोना हो चुका है, फ्रेश हो चुके हैं, कपड़े चेंज हो चुके हैं। अब जाना है लंच करने के लिए। थोड़ा सा रूम शायद आपको फैला हुआ दिखे, but can't help it because फटाफट आया, चेंज किया और बाहर का नज़ारा दिखाता हूँ कि किस तरह का हो रहा है।
So that is how right now Mumbai looks. Cloudy है, जब आए थे तो बारिश थी, अभी फ़िलहाल तो बारिश नहीं है, बट फ्रेम्स जो है ना वो काफ़ी सारे, फ़ोटोज़ के फ्रेम्स काफ़ी सारे मुझे मिल रहे हैं यहाँ पे अब तक। ऑल्सो जो ये सारा वीडियो है ये S23 Ultra से ही मैंने शूट किया हुआ है। तस्वीरें, Mumbai की वीडियो फुटेजेस सारे के सारे S23 से है। जो कैमरा के सामने बैठ के मैं बता रहा हूँ, बोल रहा हूँ, बात कर रहा हूँ, वो मेरे स्टूडियो से है दिल्ली में। बट ये अभी at this point of time जो भी आप देख रहे हो सारे के सारे बाहर का फुटेज है, जो भी गाड़ी के साथ जो भी फुटेज होगा या होटल में जो भी फुटेज है, जो भी ट्रैवलिंग का फुटेज है, that is all through the S23 Ultra। और फोटोज तो ऑफकोर्स 110% सब के सब S23 Ultra से ही ले रहा हूँ, just to show you what the S23 Ultra is capable of. ऐसा ही मैंने कुछ pixel 6a के साथ भी किया हुआ है काफ़ी बार। तो S23 अभी मेरा डेली फ़ोन है, तो मुझे लगा कि क्यों ना इसके साथ भी करके देखा जाए कि किस तरीके से ये बेहतर है एक पिक्सल से, अगर बेहतर है तो।
तो उसके बाद खाया पिया, चेक इन करने के बाद थोड़ा रेस्ट किया, फिर जो है करीब तीन साढ़े तीन बजे हमको जो है स्कोडा वाले ले गए गणेश चतुर्थी के दर्शन करवाने all across the city. VIP passes वगैरह उन्होंने अरेंज किए हुए थे सो that लंबी लाइनों में हमको लगने की ज़रूरत ना पड़े। और हम गए गणेश चतुर्थी में गणेश जी के दर्शन किए। जो ये सारे फ़ोटोज़ आप देख रहे हैं, each and every picture is with the S23 Ultra using different lenses. I especially liked the 1x lens जो कि सबसे highest quality है। Zoom lenses जो है both uh, the 3x one and the 10x one are decent, but मुझे लगता है कि मैं सबसे ज़्यादा जो है वाइड एंगल और नॉर्मल एंगल लेंसेज ही यूज़ uh, करा है मैंने। ऑफकोर्स जूम लेंसेज भी यूज़ किए हैं, specially when we were going around Mumbai city. और uh, जब मुझे फॉर एग्जांपल गाड़ी से, गाड़ी के अंदर बैठे हुए कुछ दूर इमेजेस लेने होते थे या कोई वीडियो फुटेज भी लेना होता था दूर का, स्पेशली जब हम सी लिंक के ऊपर से गाड़ी ड्राइव कर रहे थे और वहाँ से जो है मुझे Mumbai सिटी का एक पैनोरमा वीडियो लेना था, because वहाँ पे जो है सी लिंक में रुकना मना है, वहाँ रुकने से आपका चालान हो सकता है। तो वहाँ से जब मैंने जो है इसके वीडियो फुटेज यूज़ किया, I was absolutely blown away. इससे पहले मैंने बस pixel 6a का ही वीडियो यूज़ किया था, which I am not really a big fan of, but इसका जब मैंने यूज़ किया 4K 60 में ये सारे फुटेजेस जो भी वीडियो में दिखा रहा हूँ, everything is 4K 60, 60 FPS क्यों? Because कहीं ना कहीं मुझे लगा कि अगर आगे जाके मुझे थोड़ा सा स्लो डाउन करना पड़े, then I can slow it down to you know 24 FPS timeline में जब मैं 60 FPS को वीडियो को लगाऊंगा और इसको स्लो डाउन करूंगा तो बहुत ही बेहतरीन जो है एक खूबसूरत वाली फील आएगी। But but the video quality in itself was absolutely fantastic. बेहद खूबसूरत जो है ये फ़ोन वीडियोस लेता है, ये मैंने रियलाइज़ किया। दूसरी चीज़ जो मैंने रियलाइज़ करी है वो आज तक मैंने जो है दूसरों के वीडियोस में देखा ही था कि कितनी अच्छी क्वालिटी इस फ़ोन की हो सकती है वीडियो की, बट इस बार जो है मैंने खुद महसूस किया कि the video quality is excellent. चाहे कोई सा भी लेंस हो, अच्छी लाइट अगर है आपके पास, अगर डे लाइट है, स्पेशली यहाँ पे सनलाइट तो नहीं था बॉम्बे में, दोनों दिन जो है ज़बरदस्त ओवर क्राउड ओवरकास्ट मौसम था और बारिशें भी हुई। Even then when I I shot completely with the S23 Ultra, बेहतरीन, you know बेहतरीन। And I did not use pro mode by the way. देखो प्रो मोड यूज़ करने से तो ऑफकोर्स मुझे पता है मुझे क्या सेटिंग चाहिए और मुझे एग्जैक्टली मैं जो है डायल कर सकता हूँ मुझे क्या चाहिए। तो मैं चाहता था कि जैसे नॉर्मली हम सब यूज़ करते हैं पॉइंट एंड शूट करके, उस तरीके से मैं यूज़ करके देखूँ बोथ फोटोज़ एंड वीडियोज़ में। फोर के सिक्सटी में, बिकॉज जैसा मैंने कहा स्लो मोशन मुझे करना था अगर किसी किसी शॉट में, इसलिए मैंने फोर के सिक्सटी में किया। एट के में मैंने शूट नहीं किया because of two reasons. One, eight K में only the main lens can be use, जो कि वन एक्स वाला लेंस है, आप जूम इन जूम आउट नहीं कर सकते हो। वाइड एंगल वाला भी जो लेंस है वो सेंसर एट के शूट नहीं करता है। सेकेंडली, एट के एडिट करना is going to be a lot of issues because मुझे जो है फटाफट मुझे टर्न अराउंड टाइम देना होता है, एडिट करके वीडियोस या फोटोज़ देनी होती हैं क्लाइंट को। तो एट के एडिट करने के लिए मेरे पास सिस्टम नहीं है, मेरे पास लैपटॉप नहीं है, कंप्यूटर नहीं है, और फ़ोन में भी मैं एडिट करना नहीं चाह रहा था एट के, बिकॉज ओवरऑल जो है ना एट के वर्क फ्लो जो है वो थोड़ा सा मेरे लिए स्लो हो जाता है, इसलिए मैंने फोर के सिक्सटी में शूट किया। फोर के सिक्सटी में एक नेगेटिव पॉइंट मुझे ये लगा कि आप जो है पहले से एक लेंस जो आप सिलेक्ट करके शूट करेंगे उसी में ही आप शूट कर सकते हो। शूट करते हुए आप जो है लेंसेज चेंज नहीं कर सकते हो। फोर के थर्टी में आप कर सकते हो, but once you move into four K sixty आप जो है शूट करते हुए लेंसेज चेंज नहीं कर सकते हो live on the go. But that's okay because the overall quality is absolutely beautiful. You know, मैंने फ़ोटोज़ बहुत सारी ली हैं इन दो दिनों में, गाड़ी की फ़ोटो ली है, गाड़ी के चलते हुए आप देख सकते हो वीडियो जो ली है, दूसरी गाड़ी में बैठ के मैंने एक गाड़ी को वीडियो लिया है, फोर के सिक्सटी में है of course, and the stabilization is beautiful. मैंने बस हैंड होल्ड किया है, you know, I selected the lens of my choice, चाहे वो वन एक्स हो चाहे वो थ्री एक्स भी हो, you know, बस मैंने ऐसे पकड़ा है। I just made sure that I hold the phone in a particular way, ऐसे टाइटली नहीं, एकदम लूज नहीं, just enough so that the phone can focus properly. And the absolutely जो इसका जो ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन है, जो स्टेबलाइजेशन सिस्टम है, बहुत ही बेहतरीन जो है काम कर रहा था even at three X, you know. But ten X पे भी जो है मैंने एक दो वीडियो फुटेजेस लिए हैं, शायद मैं अभी आपको दिखाऊंगा ओवरले करके, आप देख सकते हो it is absolutely beautiful. I mean काम तो ज़रूर आता है, बट टेन एक्स लेंस जो है उसका फोर पॉइंट नाइन एपर्चर है, तो अगर थोड़ी सी जो लाइट कम होती है उसमें आप जूम लेंस अगर टेन एक्स वाला यूज़ करोगे तो ग्रेन्स वगैरह आ जाती हैं, but other than that anything better light absolutely amazing. और काफ़ी फ्लेक्सिबल हो जाता है जब मेरे पास इतने सारे लेंसेज होते हैं। For a creator like me who needs different focal lengths, different you know dramatic story telling images, उसके लिए मैंने महसूस किया कि the S23 Ultra is probably the best device that your money can buy right now. हाँ, this is very very expensive, एक लाख से ऊपर का जो है एक फ़ोन है। तो मुझे लगता है कि यार अगर आप इस प्राइस पॉइंट में ऐसा कुछ फ़ोन ले रहे हो तो ये सोच के लो कि क्या आप इस चीज़ को यूज़ पे डालोगे, क्या आप उतना उसका वैल्यू निकालोगे जितना आप पैसे दे रहे हो। अगर आप once in a while shoot करते हैं या आप जनरली स्नैपशॉट स्नैपशॉट्स लेते हो, सोशल मीडिया के लिए फ़ोटोज़ लेते हो, टाइम पास के लिए, या कहीं यहाँ वहाँ छोटे मोटे फ़ोटोज़ ले लिए, I don't think investing so much of money is well worth it. But अगर आप क्रिएटर हो या बहुत सारे वीडियो शूट करते हो, फोर के वीडियोस में आपको सुपर्ब क्वालिटी चाहिए और फोटोज़ में तो आपको अमेजिंग क्वालिटी चाहिए ही, then I feel that the S23 Ultra makes a lot of sense. You know, this is the best Android phone right now in the market in 2023 when it comes to the overall package. You know, ये गर्म भी नहीं होता है, बैटरी लाइफ इज़ ब्रिलियंट. पूरा दिन मैंने जो है फोर के सिक्सटी और फ़ोटोज़ वगैरह लिए हैं, बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी के बाद भी, इतना ज़्यादा यूज़ करने के बाद भी, जब मैं शाम को होटल रूम पहुंचा हूं करीब सात बजे के आसपास, तब भी जो है मेरी बैटरी करीब दस परसेंट के आसपास थी। And you have no idea, पूरे दिन मैंने जो है इसके कैमरा को ऑन रखा है। इनफैक्ट ये सारे वॉलपेपर्स जो आप मेरे फ़ोन में देखोगे वो सारे के सारे वॉलपेपर्स चाहे पिक्सल में हो चाहे S23 Ultra में हो, मेरे अपने फ़ोन से लिए हुए हैं, because I have always believe that you know creating wallpapers through your own work is magical. जो फ़ोन में ऑलरेडी वॉलपेपर्स है वो मैं कभी भी यूज़ नहीं करता हूँ। फोटोग्राफर होने का, क्रिएटर होने का फ़ायदा ही क्या है अगर आप दो चार अच्छे फ़ोटोज़ ना निकाल पाए विच आर वॉलपेपर वर्दी। तो ये Mumbai का जो सारा ट्रिप था, thanks to Skoda India, we had a fabulous time. I could give them some great images, I could give them some great videos as well. I hope आपको जो ये वीडियोस और फोटोज़ यहाँ पे दिखे हैं वो आपको पसंद आए हो। Hundred percent of these photos and video content that you see are shot with the S23 Ultra and I am in absolute love with the phone. बड़ा है, बहुत ही बल्कि है, बट जो क्वालिटी प्रोड्यूस करते हैं इसके कैमराज आर टॉप नॉच. कोई भी इसका जो है कंपैरिजन मुझे लगता है स्पेशली वीडियो में नहीं है। पिक्सल एक मेरा बहुत ही फेवरेट डिवाइस रहा है और हमेशा रहेगा, specially the pixel 6a which I have been using for the last one, one year से थोड़ा ऊपर ही हो गया है। उससे भी मैंने कुछ तस्वीरें ली हैं, वो शायद एक और वीडियो में मैं डाल के दिखाऊंगा। ज़्यादा नहीं ली है बट ली हैं, बट उससे वीडियोस भी लिए हैं which are frankly just about mediocre.
But इससे I am absolutely blown away. I have shot Mumbai with the S23 Ultra. I have shot the Skoda Kodiaq campaign with the S23 Ultra, and I couldn't be happier uh, given how the battery life was, given how the overheating problem was absolutely impossible. वो था ही नहीं, you know, it was absent. Phone गर्म नहीं हुआ, जल्दी चार्ज हो जाता है and batteries are absolutely fantastic. Screen की क्वालिटी बहुत अच्छी है, तो ब्राइट लाइट में जब आप शूट करते हो आपको प्रॉब्लम नहीं होती देखने में इसके थ्रू। तो बहुत सारे प्लस पॉइंट्स हैं जो मुझे लगा S23 को एक बहुत ही बेहतरीन कैमरा फ़ोन बनाते हैं in the year 2023, even after the something like an iPhone 15 launch. तो ये वीडियो जो है मैं शेयर करना चाहता था, अपनी कहानी मैं शेयर करना चाहता था कि Mumbai में कैसा रहा मेरा ट्रिप और तस्वीरें किस तरीके से बनाई हैं मैंने, वीडियोस किस तरीके से फिल्म किए हैं मैंने with the Galaxy S23 Ultra. फ़िलहाल चाहूँगा इजाज़त और मिलता हूँ अगले वीडियो में बहुत जल्द दोस्तों। नमस्कार।